हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो फाइनली आज है हमारा Target Day 8 और I hope कि आप लोगों ने लास्ट टारगेट को बहुत अच्छे से कंप्लीट किया होगा। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे हमारे टारगेट में लास्ट टाइम, और ये आप लोगों को विश्वास भी हो रहा होगा कि आप इंडिया का बेस्ट से बेस्ट कंटेंट पढ़ रहे हैं और आपके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप यहीं से कंप्लीट करें, मेरे से ही पढ़ें, किसी से भी कंप्लीट कर सकते हैं। बस मेरे को हर हाल में टारगेट अचीव चाहिए। उससे पहले, टारगेट को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज शेयर करना चाह रहा हूं। कल दोबारा से मेरे पास एक वीडियो आई जो मैंने चार पांच दिन पहले देखी थी वीडियो, लेकिन कल मेरे पास एक बार फिर से वो वीडियो आई और सच बता रहा हूं, मेरे, मेरे को उस टाइम पे भी रोना आ गया था उस वीडियो को देख के, मतलब आंसू आ गए। और कल फिर से मेरे को सोचने पे मजबूर कर दिया उस वीडियो ने कि क्यों ना मैंने सोचा कि अपने बच्चों को बताया जाए। आप लोग विश्वास नहीं मानेंगे, एक बच्चे की वीडियो मैंने देखी, बच्चा क्या मतलब हमारे तो वो सीनियर ही हैं, उन्होंने ये कहा कि वो 18 साल की एज से तैयारी कर रहे हैं, 18-20 साल की उम्र से तैयारी कर रहे हैं और आज उम्र 30 साल होने को है। तब उनसे रिपोर्टर ने पूछा कि 12 साल में आपको कैसा फील हो रहा है या मतलब कै, मतलब कैसा लगता है अब। उस बच्चे का अगर आप जवाब सुनेंगे तो सच बता रहा हूं आप लोगों के आंखों में आंसू आ जाएंगे। वो बच्चा बोल रहा था कि मैं घर भी नहीं जा रहा हूं, 2 साल से बंदा किसी भी फेस्टिवल पे घर नहीं गया है। और मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, मेरे को खुद से ऐसी फीलिंग आ रही थी कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। और उस बच्चे का आपका सवाल का जवाब आपको लग रहा होगा कि भैया वो बच्चा क्या पता पढ़ने में अच्छा ना हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उस बच्चे ने वीडियो में यह भी कहा है कि भैया मैं पढ़ने में बहुत अच्छा था, पूरे मोहल्ले को, गांव वालों को, घर वालों को, सबको आस है कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्योंकि मैं पढ़ने में अच्छा हूं, लेकिन वो बाहर आ गए घर से पढ़ने के लिए, घर वालों ने उन्हें बाहर भेज दिया पढ़ने के लिए। आज वो बंदा कहता है कि मैं मुंह दिखाने के लिए जा नहीं सकता क्योंकि लोग पूछेंगे कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, अभी तक सिलेक्शन नहीं हुआ। अब मैं आप लोगों को बताता हूं, प्रॉपर गाइडेंस ना होने की वजह से इस तरीके की चीजें आती हैं। बच्चे कहेंगे ऐसा कुछ नहीं है भैया, नसीब भी काम करता है। मैं आप लोगों को बता दूं, नसीब जब आपकी मेहनत खत्म हो जाती है ना, तब नसीब का काम आता है। पहले नंबर पे आपकी मेहनत ही आती है। आपने किन चीजों को सेलेक्ट किया है, आपने कौन सी स्ट्रेटेजीज अपनाई है, पहले नंबर पे उसका काम है। मेहनत तो सिर्फ तब काम करती है जब आपके 119 नंबर हो, कट ऑफ 120 पे जा रही हो। आपने 118 नंबर का पेपर किया है, कट ऑफ 120 पे जा रही है, उस समय पे लक काम करता है या उस टाइम पे नसीब काम करता है कि आपका कोई क्वेश्चन सही निकल जाए, किसी तरीके से नॉर्मलाइजेशन में आपके और ज्यादा मार्क्स बढ़ जाएं। इस टाइम पे नसीब काम करता है। नसीब ऐसा नहीं है कि आपकी औकात ही 50 नंबर की है और नसीब आपको 150 नंबर पे पहुंचा देगा, ऐसा कभी नहीं होता है। इस चीज को ध्यान रखिए आप लोग। मेहनत का पहला नंबर है। अब जिस गाइडेंस को आप बहुत ही ज्यादा लाइटली लेते हो। आप इस स्टूडेंट की चीजों से समझिए कि 10 साल, 8-10 साल एक बच्चे को लग जा रहे हैं, उसके बावजूद भी जॉब नहीं मिल रही है। वैसे तो वो बहुत बड़ी परीक्षा यानी कि यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं वो खुद बच्चा ये नहीं है कि सिर्फ यूपीएससी, जिस तरीके की उसकी हालात है वो खुद चाह रहा होगा कि इस टाइम पे उसे कोई अच्छी जॉब मिल जाए। अगर सीजीएल की भी जॉब मिल जाए, लेखपाल की भी जॉब मिल जाए, तब भी वो कर लेगा, क्योंकि जिस सिचुएशन को वो बता रहे हैं उस हिसाब से तो वो बच्चा कोई भी नौकरी ज्वाइन करने के लिए तैयार है, लेकिन जॉब नहीं लग रही है। उसके पीछे रीजन ये है कि जब एक गांव का बच्चा निकल के बड़े शहर में पहुंचता है, कोचिंग इतनी सबसे पहले नंबर पे, तो वो इसी चीज में फंस जाता है कि कोचिंग कौन सी ज्वाइन करनी है। 15-20 दिन तो सिर्फ घूमता रहता है कि मैं कोचिंग ज्वाइन कौन सी करूं, फिर किसी के कहने पे, किसी के प्रचार देख के उसको लगता है कि चलो ये ज्वाइन कर लेता हूं। उसके बाद टीचर्स आते हैं, मैथ्स का टीचर्स अपना मैथ्स बहुत डिटेल में पढ़ा रहा होगा, रीजनिंग का टीचर अपनी रीजनिंग बहुत डिटेल में पढ़ा रहा है, पॉलिटी वाला पॉलिटी पढ़ा रहा है। सब अपने अपने सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं, उन्हें 12 सब्जेक्ट नहीं पढ़ने हैं, लेकिन आपको तो पढ़ने हैं ना। अगर यूपीएससी वाला बच्चा है तो उसको तो बहुत सारी चीजें कवर करनी है, तो उन्हें एक ओवरऑल बंदा भी तो चाहिए जो उन्हें यह बता सके कि भाई पूरे एग्जाम को क्लियर करने के लिए आप इस सब्जेक्ट को साइड रख सकते हो, इसका सिर्फ ये वाला पार्ट पढ़ सकते हो। यानी कि आपके एग्जाम में भी अगर इसे हम अप्लाई करें तो आप ये चीज समझिए कि आपको गाइडेंस सिर्फ ये बताती है कि भैया कौन सी चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, किस चीज को आपको ज्यादा फोकस करना है। जिस चीज की आप इस समय पे वैल्यू नहीं समझ रहे हो ना, आपको लग रहा है कि ढाई सौ रुपए दो सौ रुपए दे दिए हमने तो बहुत बड़ी अमानत दे दी। मैं आप लोगों को बताऊं, ये गाइडेंस के लिए ना आदमी एक एक साल भटकता है, तब भी उसको यह नहीं पता होता कि मैं किस टीचर को मैथ्स के लिए फॉलो करूं, किस टीचर से मैं रीजनिंग कंप्लीट करूं, किस टीचर से मैं जीके कंप्लीट करूं, और कौन सी चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। अगर मेरी ये सिचुएशन है, मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, तो अब मुझे कौन सी चीजें पढ़नी चाहिए, मुझे कैसे कवर करना चाहिए, ये सारी चीजें ही नहीं पता चल पाती हैं बच्चे को। तो निश्चित तौर से उसके साल तो बर्बाद होते ही हैं, सिलेक्शन से वो बहुत दूर चला जाता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर डिमोटिवेशन टाइप आ जाता है, वो डिमोटिवेट होने लगता है कि मुझे तो 2 साल हो गए तैयारी करते करते, मेरा सिलेक्शन हो ही नहीं रहा है, मेरे तो मार्क्स ही नहीं बढ़ रहे हैं। तो जिस गाइडेंस को आपको इतने लोएस्ट प्रोवाइड, इतने लोएस्ट प्राइस में प्रोवाइड करवाया जा रहा है, उस गाइडेंस की आपको वैल्यू समझनी चाहिए, उस चीज को आपको वैल्यू करना चाहिए और उन चीजों का लुत्फ उठाना चाहिए कि आपको सारी चीजों से बचा के एक जगह पे लाके रख दिया है कि आप यहां से कर लीजिए, आपकी पूरी टेंशन खत्म कर दी है कि हम देख रहे हैं कि क्या बेस्ट है क्या नहीं, आप सिर्फ जो दिया जा रहा है उस चीज को कंप्लीट कर लीजिए। और मैं आप लोगों को बताऊं, हमारे टाइम पे भी, आज भी मैं बता रहा हूं, मेरे खुद के गांव के स्टूडेंट प्रॉपर गाइडेंस या लैक ऑफ गाइडेंस की वजह से सिलेक्शन नहीं ले पा रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स। उसके पीछे रीजन, और मैं अपनी बात बता रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं मैंने बहुत बड़ा काम किया, उसके बावजूद भी मैं बता रहा हूं मैं कभी किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने नहीं गया, उसके बावजूद भी मैंने कम टाइम में एग्जाम्स निकाले और बहुत सारे निकाले। उनका एक यूपी पुलिस का एग्जाम नहीं निकल पा रहा पिछले छह साल से। क्यों? क्योंकि एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं है, उनको कोई गाइड करने वाला नहीं है कि अगर तेरा मैथ्स वीक है तो इस चीज पे ज्यादा फोकस कर ले, मैथ्स में वीक है फिर भी इन चीजों को तो मत छोड़। इस तरीके से उन्हें कोई गाइडेंस करने, गाइडेंस देने वाला नहीं है जो उन्हें यह बता सके कि अगर तुझे सिलेक्शन लेना है, तेरा मैथ्स वीक भी है तब भी तेरा सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन इन इन चीजों को कवर करके चला जा। और क्यों छह साल से तू मैथ्स वीक वीक रो रहा है? अरे थर्टी ही तो चैप्टर है, ज्यादा से ज्यादा चार महीने छह महीने लगा के जो यूपी पुलिस में आ रहा है या किसी भी एग्जाम में वन डे एग्जाम्स में आ रहा है वो मैथ्स को कवर कर सकते हो आप। फिर छह साल से क्यों रोना रो रहे हो? क्योंकि उनके पास एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं है, लैक ऑफ गाइडेंस है, जिसकी वजह से उन लोगों के साथ ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो मैं आप लोगों से बार-बार कहता हूं कि गाइडेंस की वैल्यू को समझो, आप एक प्रॉपर और बेहतरीन गाइडेंस में हो, उस गाइडेंस को वैल्यू करो और अपनी पढ़ाई को जितने अच्छे से करवाया जा रहा है उस चीज को करते चलो। बेहतरीन कंटेंट है, मैं कह रहा हूं पूरे इंडिया में आप ऑल ओवर इंडिया टेस्ट देते हो ना, टेक्स्ट बुक पे भी, टेक्स्ट बुक पे भी मैं टेस्ट दिलवाता हूं आप लोगों को, तो क्या आपके मार्क्स बहुत कम आते हैं? आप देते हो टॉपर्स में जाते हैं हमारे स्टूडेंट्स, टॉपर्स में कुछ बच्चों तो फर्स्ट रैंक थर्ड रैंक तक लेके आते हैं। तो आप समझिए ऑल ओवर इंडिया में आप लोग कॉम्पिटिट कर पा रहे हो, आपको डरने की जरूरत क्या है फिर। चलिए हम लोग बात करते हैं अपने टारगेट पे। फिलहाल ये चीजें भी बताना जरूरी होता है क्योंकि कई बार हम लोग थोड़ा इग्नोर करने लगते हैं, तो इन चीजों को भी समझना चाहिए। अब बात करते हैं यहां static GK and current affairs. जैसे कि हम लोगों को चल ही रहा है, आप लोगों को पता है कि हम लोगों की ये सब चीजें चल रही हैं। तो static GK and current affairs में हमारा जो टारगेट है, अभी देखिए मैंने इसके अंदर मुझे यूनियन बजट जो ये अभी बजट आया है, केंद्रीय बजट जो अभी जारी हुआ है, ये बजट भी मुझे इसके अंदर इंक्लूड करना था क्योंकि इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं, आ सकते क्या पूरी पॉसिबिलिटी है आने की, लेकिन मैंने इसलिए अभी नहीं इंक्लूड किया है क्योंकि अभी आप रिवीजन करके हटे हो, कुछ नए लड़के भी ज्वाइन हुए हैं तो ज़्यादा ना हो जाए। नेक्स्ट टारगेट से सारी चीज़ें इंक्लूड करनी शुरू करेंगे जो लेटेस्ट वाली भी हैं। और मार्किंग चल रही है, मार्किंग हो भी चुकी है बहुत हद तक, अगर आप कहोगे तो आधी बुक की मार्किंग आपको प्रोवाइड भी करवा देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं यहां भारत के प्रमुख दर्रे, माउंटेन पासेस हम लोग इस बार कवर करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हर बार हमारा स्टैटिक जीके का कुछ टारगेट होता है, थोड़ा सा करंट का टारगेट होता है, जिससे कि हम करंट में भी उतनी पकड़ बना सके जितने की हमें जरूरत है। तो ये हम लोग भारत के प्रमुख दर्रे कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है भारत की नदियां, भारत की जो इंपॉर्टेंट नदियां हैं उनके किनारे स्थित नगर, ये वाला जो टॉपिक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेलवे ग्रुप डी के अंदर, railway ALP के अंदर 2018 में भी और जेई तक में इससे क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि ये जो शहर है निम्नलिखित में थे यमुना नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है। इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते रहे हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा गया। तो ये हम लोगों को कवर करना है, टेंशन नहीं लेनी है, कंटेंट मैं प्रोवाइड कराऊंगा, आप सिर्फ कंटेंट को कवर करिए। देखिए अब कुछ चीजें होती हैं जैसे एक नॉर्मली याद करने की चीजें हैं। अब देखिए आपको कोरिलेट करना पड़ता है। अब जैसे कुछ लोग याद कर लेते हैं कि हवा पकाई, जितने भी गंगा किनारे नगर हैं वो इसी से हो जाएंगे। हवा पकाई, गंगा किनारे सारे नगर हो गए। जैसे हवा से क्या, हा से हरिद्वार, वा से वाराणसी, पा से आप बताना, का से आप बताना, ई से आप बताना, क्या है। वैसे तो पता ही है इलाहाबाद में भी गंगा बहती है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को जरूर से जरूर बताना। तो मतलब थोड़ा सा एक, एक सिंपल सा याद है और याद भी हो जाएगा। ट्रिक्स ज़्यादा याद नहीं करनी होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ों की ट्रिक्स बना के रखो जो एकदम से याद हो जाए। ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है, ऑप्शंस आ जाएंगे तो आप बता तो सकते हो कम से कम। इस तरीके के questions. New salary structures of government officials, आपको पता है कुछ साल पहले यानी कि उन्नीस बीस के आसपास या जो भी मानो आप, उस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफिशियल की सैलरी में चेंजेस हुए। जैसे पहले डेढ़ लाख रुपए राष्ट्रपति की सैलरी होती थी, अब पाँच लाख होती है। इसी तरीके से आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करके ये क्वेश्चन कर रहा हूँ कि आप मेरे को बताना कि इस समय पर राज्यपाल की कितनी सैलरी होती है और सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की सीजेआई की क्या, ठीक है, सैलरी होती है। ये जरूर से जरूर मेरे को बताना है आपको, ठीक है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उनकी क्या सैलरी है, ये दो क्वेश्चंस आपको बताने हैं, एक राज्यपाल की और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की। नेक्स्ट है साइंस में, तो देखिए ये हमारा चैप्टर चल ही रहा था लाइट वाला, तो इसके एग्जाम्पलर आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। काफ़ी अच्छा खासा चैप्टर है, ये सबको पता है। एग्जाम्पलर भी करने जरूरी हैं, लेकिन इस बार ये बहुत अच्छी बात है कि ह्यूमन आई जो है वो, वो एक डेढ़ घंटे का चैप्टर है, मतलब उसके अंदर दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। मैं अगर बुक है तो मैं बुक से बता भी देता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने तो मार्किंग की हुई है, ठीक है। उसके अंदर आप लोगों के सिर्फ ह्यूमन आई में अगर बात करें तो आपके एक तो दृष्टि दोष है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों को, एक मिनट, अरे यार ये बुक फट गई, इतनी सारी बुक्स हैं पता भी नहीं रहता कौन सी बुक्स कहाँ रखी हैं, ठीक है गाइज। तो ये आप लोगों की साइंस की बुक है जिसको मैं मार्किंग भी देता हूँ आप लोगों को। तो ये हम लोगों का जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 11, इसके अंदर अगर आप बात करेंगे तो एक तो एक न्यूमेरिकल आ जाता है आपको निकट दृष्टि दोष या दूरदृष्टि दोष से, ठीक है। और इसके अलावा आप लोगों को रेटिना वोटिना का पता होना चाहिए कि कब कौन सा लेंस यूज़ किया जाता है, ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे गए हैं, ठीक है, कि निकट दृष्टि दोष में कौन सा लेंस दूर करने के लिए कौन सा लेंस यूज़ होता है, दूर दृष्टि दोष में कौन सा लेंस यूज़ होता है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं।
थोड़ा सा देखिए, ये मैंने पूरी मार्किंग कर रखी है, आप लोगों को यही मैं प्रोवाइड करवाता हूँ, उसकी टेंशन नहीं लेनी है कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन का आंसर आप बताना, जिस तरह से कैमरे का लेंस काम करता है उस तरीके से आपकी आंख का कौन सा पार्ट, क्या नाम है उसका जो कैमरे के लेंस की तरह व्यवहार करता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आप बताइएगा। इसके अलावा यहाँ पे हमारे ये देखो, ये लिख रखा है मैंने यहाँ, देखिए एक से दो मार्क्स कंफर्म, ये आप लोगों से पूछे जाते हैं, इसलिए दृष्टि दोष आप लोगों को कवर करने हैं। और इसके अलावा आ, एक क्वेश्चन और है मेरा, ये क्वेश्चन के आंसर देते रहा करो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। एक आंख कितने डिग्री तक का एरिया कवर करती है, ठीक है, और दोनों आंखें कितना कवर करती हैं, ये पता होना चाहिए आप लोगों को। इसके अलावा इसके अंदर इंपॉर्टेंट जो है वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, और हमारा आकाश नीला क्यों नजर आता है, ये सब चीज़ें तो आप लोगों को पता ही है, बस इतना ही इसके अंदर पूछा जाता है। और दूरदृष्टि और निकट दृष्टि दोष, इन दोनों में डिफरेंस भी आप लोगों से पूछे जाते हैं कि क्या है, कौन सा लेंस किस समय पे यूज़ होता है, कहाँ पे प्रतिबिंब बनता है, इनसे न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितनी भी टॉपिक्स हैं इसके अंदर वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक से डेढ़ घंटे का ही चैप्टर है। तो इस बार हम, पिछली बार आपने एग्जाम्पलर पर पी वाई क्यू का टाइम नहीं मिला होगा क्योंकि हमारे पास परसेंटेज भी काफ़ी बड़ा चैप्टर था और कैलेंडर भी बड़ा चैप्टर था। इस बार आपके पास रीजनिंग में भी बहुत छोटा चैप्टर क्लोक है और यहाँ भी आप लोगों का छोटा चैप्टर है, तो इस चीज़ को आप कवर करेंगे। ह्यूमन आई कवर करेंगे हम लोग, ये इसने गलत लिख दिया है, ह्यूमन की स्पेलिंग ए होगा यहाँ, ठीक है, ह्यूमन आई मानव नेत्र, ठीक है, कंप्लीट करना है पूरा चैप्टर विद एग्जाम्पलर करते चलना है, इनके टेस्ट भी लगाते चलना है VIP Guruji ऑफिशियल एप्लीकेशन पे। क्लास टेंथ एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर सिक्स लाइफ प्रोसेसेस, ये जो चैप्टर है ये हाफ चैप्टर कवर करना है क्योंकि हम लोगों को अब बायो भी कंप्लीट करनी है, साथ ही साथ हमारी बायो कंप्लीट हो जाएगी, फिर हमारी केमिस्ट्री बचेगी, उसको कवर कर लेंगे और पीछे की चीज़ों को रिवीजन भी करते चलेंगे, बहुत आसानी से ये चीज़ें हो जाएंगी। तो ये हम लोगों का जो टारगेट है, ये हम लोगों का टारगेट है करंट जीके और साइंस का। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारा टारगेट आ जाता है ये, तो Target Day 8। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप चैनल पे नए हैं और VIP Guruji ऑफिशियल एप्लीकेशन से जुड़ना चाहते हैं तो आप निश्चित तौर से जुड़ सकते हैं। ये बैच है आप लोगों का ओनली 299 में, आ, अभी ऑफर दिया था गुरु पूर्णिमा पे 251 का, तो आप लोग अगर ज्वाइन होना चाहें तो ज्वाइन हो सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बेस्ट बेनिफिट्स हैं इसके, आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ मिलेगी, पूरी गाइडेंस मिलेगी, सारी चीज़ें इसके अंदर हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को ये बात समझ आ गई होगी। तो नीचे चलते हैं और अब आप लोगों की चीज़ें पढ़ते हैं नेक्स्ट वाली। मैथ्स के अंदर जैसे कि आप लोगों ने परसेंटेज कंप्लीट किया, तो परसेंटेज क्या होता है, बेस बनाता है परसेंटेज, ठीक है, बेस के लिए ही उसको करवाया जाता है। अब जैसे नंबर सिस्टम बेस बनाता है, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे परसेंटेज बेस बनाता है। प्रॉफिट एंड लॉस और ये सारी चीजें कंप्लीट करेंगे अब हम। तो अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर है प्रॉफिट एंड लॉस। जैसे कि वो चैप्टर आपने कंप्लीट किया छह सात घंटे में, ये चैप्टर है तीन घंटे का, ठीक है, थ्री आर में ये कंप्लीट हो जाता है। तो थ्री आर ही देखना है, बेसिक टाइप जरूर से जरूर कवर करने हैं जो आप लोगों को मैं देता हूं, वो तो आपको क्वेश्चंस लगाने ही लगाने हैं हंड्रेड परसेंट, और लेक्चर देखना है। आपको इसके नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, ये जो है लाभ है हानि, इसके नोट्स ऑलरेडी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा आपको, आपके पास रहेंगे, उससे आप काम कर सकते हैं। राकेश यादव सर के क्लास नोट्स भी देख सकते हैं लेक्चर्स के बाद, अगर आपके पास बुक है तो उससे भी काम हो जाएगा। आप आर एस अग्रवाल के भी क्वेश्चंस शॉर्ट ट्रिक्स से जैसे इसमें करवाए जाएंगे वैसे कर लेंगे, तब भी आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद अपना जब आप, आ, यूथ की बुक से क्वेश्चन सोल्व करते हैं तो यूथ की बुक के ऊपर भी शॉर्टकट में आप लिख सकते हैं, क्वेश्चन को कर सकते हैं। यूथ की बुक में डिटेल सॉल्यूशन है, आप शॉर्टकट में भी उसे कर सकते हैं। तो ये आप लोगों का मैथ्स का है। इसके अलावा रीजनिंग में हम लोगों ने कैलेंडर कंप्लीट कर लिया है पूरा, तो कैलेंडर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लेना इस बार जरूर से जरूर, अगर नहीं देखे हैं तो। और क्लॉक जो घड़ी वाला चैप्टर है उसको हम कंप्लीट करेंगे। घड़ी में सबसे फेवरेट जो क्वेश्चंस हैं वो यही है कि सात बजकर कुछ मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनेगा, ये क्वेश्चन पूछता है। जैसे कि सात बज के पैंतीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच सब छोटा कोण, लघु कोण कितने डिग्री का, स्मॉल एंगल भी पूछ लेता है कई बार, छोटा कोण और बृहद कोण, जो बड़ा कोण है वो कितने कितने डिग्री के बनेंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछते हैं। एक निकल गया तो दूसरा तो तीन सौ साठ में से घटा के निकल ही जाता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, सबसे फेवरेट क्वेश्चन यही है। फिर क्वेश्चंस इस तरीके के पूछे जाते हैं जो वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन है कि चौबीस घंटे में दोनों सुइयां कितनी बार मिलती हैं, चौबीस घंटे में दोनों सुइयां कितनी बार नाइन्टी डिग्री का कोण बनाती हैं। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मेरे नोट्स हैं, एक एक क्वेश्चन का जवाब उसके अंदर आपको मिलेगा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से वो नोट्स बने हुए हैं। और अब जैसे जैसे हमारे बहुत सारे टारगेट्स कंप्लीट हो गए तो मैं कोशिश करूंगा कि अब आपको पूरी पीडीएफ ही उसकी दे देंगे। अभी बच्चे एनरोल हो रहे हैं, अब आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा देंगे जिससे आप प्रिंट निकाल के भी काम कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को ये बात समझ आई है। और ये हमारा क्लॉक वाला चैप्टर है, इसके अंदर मैंने आपको बताया पहला तो वही है कि जैसे सात बजे या नौ बजे कुछ भी दे देगा, नौ बज के पैंतीस मिनट पर आप बताइए दोनों सुइयों के बीच कितना कोण बनेगा, या फिर ये कह देगा सात व आठ बजे के बीच दोनों सुइयों के बीच पैंतालीस डिग्री का कोण कितने बजे बनेगा, ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। तो एक ही फॉर्मूले से मैं क्वेश्चंस करवाता हूं और वो फॉर्मूला मैंने नोट्स में लिखा हुआ है, आप उसी फॉर्मूले के दम पे ये सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं, जबकि बाकी लोग दो फॉर्मूलाज का यूज़ करते हैं इन काम को करने के लिए, लेकिन मैं एक ही फॉर्मूले से काम करा देता हूं, तो उसी एक फॉर्मूले को आप लोग कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। I hope कि आप लोगों को ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। तो अगर आप VIP Guruji official channel से जुड़ना चाहते हैं तो निश्चित तौर से आप VIP Guruji official channel से जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। मुझे बहुत गुस्सा आता है कि आप लोग लाइक तक नहीं करते हो, इतनी मेहनत करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं आप लोगों के लिए, पूरी जी जान लगाए हुए हैं। अब उनसे पूछ के देखो जिनके छः छः साल से सिलेक्शंस नहीं हो रहे हैं। आप लोगों को अगर दो सौ ढाई सौ रुपये में इतनी प्रॉपर गाइडेंस मिल रही है तो आप लोग बिल्कुल वैल्यू नहीं समझते हो। मुझे भी बुरा लगता है यार, मतलब मैं आप लोगों के सामने खड़ा हूँ तो कम से कम इतनी वैल्यू तो आप रखिए कि एक बड़ा भाई या छोटा भाई आपके सामने आपको इतने अच्छे से गाइड करता है तो आपको इतना हक तो बनता है कि आप वीडियोस को लाइक करें, वीडियो को शेयर किया करें। चलिए मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए और बाकी किसी टॉपिक पे और वीडियो चाहिए तो आप निश्चित तौर से बताइए, और मैं कोशिश करूंगा कि एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल्स में आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा, तो मैं वीडियो भी दूंगा, कोशिश करता हूं उसकी, जिससे कि आप लोगों को मज़ा आए वीडियोज़ में। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।